आज़ा कि आप सबी लोग राजी खुशी होंगे वीडियो के मादम से दूस्तों मैं आपको अबको तरहने आया हूं कि विगत दिनों पहले हमने एक ट्रैक के आता विसुरुताल ट्रैक तो उस ट्रैक की काफी ख़वर प्रिंट मीडिया हो या एलेक्ट्रोनिक मीडिया में आपको देखने को मिली होंगी यदि नहीं मिली हैं देखने के लिए तो आपको मैं इस पीडियो के इमादम से देखाऊंगा तो दोस्तों मैं सबसे पेले धेने बात करूँगा बरिष्ट पत्रकार लक्षमांट जिन्होंने ब्रावरस हमारी ख़वर मिडिया हो यह हो तो इसका पर नाम आगकी शामने हो तो दोस्तों कि इसकी भाद में ध्हनेबात करना चाहूंगा एलेक्निक मिडिया हंदी खबर अपना उत्राखन का जिन्हें ने हमारी खबर को इस्थान दिया और देश विद्ष के लोगों ने एक खबर देखी विसुर्ट ताहल ट्रैक को दुन्या की सामने रखा इसलिए हिंदी खबर अपना उत्राखन का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूंगा मैं तो दो हमारे साथ आने वाले वीडियो में और चैनल को जुरू सब्सक्राइब करें ताकि आपको बराबर परतेक दिन का ट्रैक का वीडियो मिलता रही तो दोस्तों हमारा ट्रैक का फस्ट पार्ट और सगेंड पार्ट आपको अपना पाड़ी जीन उत्राखन यूट्यूब चैन सब्सक्राइब करेंगारी मिलती रहे हैं इसके बाद तोंगनाद घाटी में एक आठ सदसे टीम ने विसूरी ताल तक ट्रेकिंग की और विसूरी ताल तक पहुंचने में इस टीम को तीन दिन लगे हैं चोपता, ताली, रोणी, भादड़ी, थौली से होकर विसूरी ताल तक पहुंचने का ये ट्रेक काफी लंबा और कठनाईयों से भरा हुआ है लेकिन नजारे उतने ही सुन्दर और दिल को सुकून देने वाले हैं बता दे कि केदार घाटी में कई ऐसे ट्रेकिंग स्थल हैं जिनकी अपनी एक विशिश्च्ता है और इन ट्रेकिंग रूटो की जानकारी केदार घाटी के लोगों को है और वेगाईट के तौर पर बाहरी प्रदेशों से आने वाले ट्रेकर्स को ट्रेकिंग रूटों से रूबरू करवाते हैं मगर इन दिनों कोरोना महमारी के कारण ट्रेकिंग रूटों में वीरानी सी चाही हुई है ऐसे में स्थानिय लोग ही इन ट्रेक्टिंग रूटों का आनंद ले रहे हैं और रूटों का जायसा भी ले रहे हैं विसुणी ताल का निर्मार भगवान विश्मू न किया है। इस बार तुंगनाद घाटी का आठ सदसे दल, चौपता, ताली, रोणी, भादरी, थोड़ी होकर विसुणी ताल पहुंचा है। चैनल आपने साइज सब्सक्राइब कर दिया हो, नहीं करा तो जरूर करें। ऐसी आपके सामने ब्रावर विसुणी ताल जैसे अन्या ट्रैकों का वीडियो आपके सामने मैं ब्रावर लिखकर आता रहूंगा। धन्यावार आपका दोस्त मैं पर्दी बज़वा, आपके सामने मन बड़ आपके सुर्णी ताल रहूंगा।